Hello everyone, welcome to Mathematics Lovers Academy. आज के वीडियो में मैं टॉप सेवन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर के आया हूं, जो कि जो है हंड्रेड परसेंट एग्जाम में पूछने के चांसेस हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और हर क्वेश्चन से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो वीडियो पूरा देखिएगा, हर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होगा, तो कोई भी क्वेश्चन मिस मत करिएगा। और अभी तक अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिएगा और साथ साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा, ठीक है। तो देखिएगा, मैंने कंप्लीट revision integration का करा दिया है, उसके बाद मैं इन क्वेश्चंस को लेकर के आया हूँ, ठीक है। अगर आप लोगों ने integration नहीं अभी तक पढ़ा है, रिवाइज नहीं किया है, तो सारे वीडियोज देखिएगा और फिर बाद में इन क्वेश्चंस को देखिएगा तो सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। तो देखो क्वेश्चन शुरू करते हैं। क्वेश्चन दे रखा है जीरो टू ए लिमिट है, अपर लिमिट ए है, लोअर लिमिट जीरो है, और है f x upon f x plus f a minus x d x, ठीक है, जो कि देहरादून 2019 में आया था, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे शुरू करते हैं। देखिएगा लेट, देखिएगा जो इंटीग्रेंड दे रखा है उसको मैंने आई सपोज कर लिया, और इंटीग्रेंड क्या है, जीरो टू ए लिमिट है और एफ एक्स, ठीक है, एफ एक्स है और डेनोमिनेटर में दे रखा है एफ एक्स, ठीक है, और plus f a minus x है, ठीक है। इस टाइप से जो है हमारे पास एक इंटीग्रेंड है, इसे मैंने इक्वेशन नंबर फर्स्ट सपोज कर लिया, ठीक है। अब देखिएगा इसे कैसे करते हैं। इक्वेशन नंबर फर्स्ट सपोज कर लिया। अब देखिए इसमें मैं एक किंग प्रॉपर्टी यूज कर रहा हूँ, ठीक है, किंग प्रॉपर्टी जिसे आप लोग I think property number seven ऐसे करके कुछ था या सिक्स था। किंग प्रॉपर्टी क्या होती है, अगर जीरो टू ए लिमिट है, ठीक है, और कोई फंक्शन इस टाइप से है एफ एक्स डी एक्स, तो upper limit zero to a, ठीक है, जहाँ जहाँ फंक्शन में एक्स है वहाँ हम क्या कर देंगे, ए माइनस एक्स कर देंगे और डी एक्स, ठीक है, मीन्स फंक्शन में एक्स की जगह पे ए माइनस एक्स पुट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो इस प्रॉपर्टी का यूज जो है इस क्वेश्चन में करिएगा, तो क्या मिल जाएगा, आई इक्वल्स टू, समझते रहिए बिल्कुल सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, जीरो टू ए, ठीक है। अब फंक्शन क्या है, एफ एक्स है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एफ ए माइनस एक्स हो जाएगा, क्लियर। और डेनोमिनेटर में देखिएगा यहाँ पर भी हो जाएगा ए माइनस एक्स, ठीक है, यहाँ पर समझिएगा यहाँ पर होगा ए, ठीक है, ए माइनस और एक्स के प्लेस पे हमें क्या लगाना है, ए माइनस एक्स लगाना है। तो देखिए ए माइनस एक्स लगाएंगे, ए माइनस एक्स, ठीक है, ऐसे करेंगे, है ना। अब देखिए और समझिएगा, यहाँ पर ए, ए है, ठीक है, इसकी मल्टीप्लाई यहाँ होगी तो प्लस का एक्स हो जाएगा, ठीक है। इसी चीज़ को मैं समझाना चाह रहा था। अगर यहाँ पर देखो a minus a plus x हो जाएगा, ठीक है, ए माइनस ए और प्लस एक्स हो जाएगा, क्लियर। तो मैं यहाँ पे डायरेक्टली लिखे दे रहा हूँ, जो कि हो जाएगा a minus a plus x होगा, ठीक है। अब देखो यहाँ से ए और ए कैंसिल आउट हो जाएगा, क्लियर। तो हमें क्या मिलेगा, आई इक्वल्स टू, मिल जाएगा जीरो टू ए, ठीक है, और फिर क्या होगा एफ ए माइनस एक्स, ठीक है, और अपान में क्या रहेगा, अपान में रहेगा f a minus x plus यहाँ पे क्या बन जाएगा, एफ एक्स बन जाएगा और साथ में डी एक्स रहेगा। इसे इक्वेशन नंबर टू सपोज कर लेंगे, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड को हम ऐड कर लेंगे, ठीक है। देखिएगा कैसे ऐड करेंगे। इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड लिखेंगे, इक्वेशन फर्स्ट प्लस सेकंड दोनों को ऐड करेंगे। इस साइड में ऐड होगा तो i plus i two i हो जाएगा, ठीक है, तो बनेगा टू आई। इस साइड में ऐड करेंगे उसे देखिएगा अच्छे से, जीरो टू ए लिमिट है और इस साइड में क्या है, f x upon f x plus f a minus x d x है, ठीक है, और प्लस इस साइड में क्या है जीरो टू ए, न्यूमरेटर में है एफ ए माइनस एक्स और अपान क्या है f a minus x plus f x है, ठीक है, और डी एक्स है। अब दोनों के न्यूमरेटर को ऑब्जर्व किया जाए, इसे भी और इसे भी, दोनों चीज़ें सेम दे रखी हैं। यहाँ पे f x plus f a minus x, यहाँ भी क्या है f x plus f a, भाई दोनों चीज़ें हैं प्लस में, अपोजिट साइड्स में लिखी हैं, मतलब उल्टा लिखा है वो एक ही चीज़ हो जाती है, ठीक है। दो प्लस चार और चार प्लस दो एक ही बात होती है। इसी टाइप से इसका जो डेनोमिनेटर है वो सेम है। तो देखिएगा उसे कैसे ऐड करेंगे, तो क्या मिला two i equals to, two i equals to हो जाएगा जीरो टू ए, और जब न्यूमरे जब डेनोमिनेटर सेम होता है तब न्यूमरेटर को ही ऐड किया जाता है, ठीक है। इन दोनों को ऐड कर देंगे, हमें क्या मिल जाएगा एफ एक्स, ठीक है, और प्लस क्या मिलेगा एफ ए माइनस एक्स, और इनका डेनोमिनेटर सेम था तो उसे एज इट इज रखेंगे f x plus f a minus x, ठीक है, और साथ में डी एक्स। अब दोनों को ऑब्जर्व किया जाए, ठीक है, न्यूमरेटर और डेनोमिनेटर को दोनों चीज़ें सेम लिखी हैं और जो सेम है तो कैंसिल आउट हो जाएंगी, ठीक है। ओनली क्या बचेगा, वन बचेगा, तो जीरो टू ए और वन इंटू डी एक्स, ठीक है। अब वन का integration एक्स होता है तो टू वाई इक्वल्स टू हो जाएगा एक्स, और लिमिट क्या है जीरो टू ए है, ठीक है। तो upper limit minus lower limit मतलब a minus zero equals to a, तो हमें टू वाई क्या मिल गया, two y equals to a मिल गया। यहाँ से इम्प्लाई करेंगे तो आई इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, ए अपान टू हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो भी था इसका आंसर कितना आया, ए बाई टू आएगा, ठीक है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आते रहते हैं और लॉन्ग में भी आ सकता है। तो इसका वैल्यू क्या आया, ए अपान टू आया, ठीक है, जो इसका आंसर बनेगा। क्लियर। अब इसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू।
देखिएगा क्वेश्चन नंबर टू क्या दे रखा है, जे जो कि फॉरेन 2011 में आया। मैंने सारे क्वेश्चंस अच्छे ही पिक करे हैं। जो इंडेफिनिट integration क्या है, क्या है लिखा है, इसको ऑब्जर्व करिएगा, लिखा है वन प्लस लाग एक्स, ठीक है, one plus log x whole square upon x और डी एक्स है। देखिएगा हमें वन अपान एक्स का integration पता होता है जो कि होता है log x, one upon x का integration पता होता है लाग एक्स होता है, ठीक है। अब देखिएगा अगर हम लाग वन प्लस एक्स को टी सपोज कर लें, देखो क्या मिलेगा, let one plus log x, one plus log x equals to t. अब इसका क्या करते हैं डिफ्रेंसिएशन, तो वन का तो जीरो हो गया, लाग एक्स का क्या बनेगा वन अपान एक्स और साथ में d x equals to d t हो जाएगा, क्लियर। अब देखिएगा इंटीग्रेंड क्या था, इंटीग्रेंड इसे हम ऐसा लिख सकते हैं ला one plus log, one plus log x whole square into one upon x और डी एक्स। अब one upon x into d x के प्लेस पे क्या कर देंगे, डी टी कर देंगे, तो क्या मिल जाएगा, और one plus x, one plus log x को क्या सपोज किया है टी, तो हो जाएगा टी स्क्वायर और इंटू डी टी हो जाएगा, क्लियर। अब इसका integration t cube upon three, और टी क्या है, टी है हमारे पास वन प्लस लाग एक्स, तो क्या हो जाएगा one plus one plus log x whole cube by three और एक कांस्टेंट ऑफ integration जरूर ऐड करेंगे, ठीक है। तो इसका आंसर जे बनेगा one plus log x whole cube by three और प्लस सी, ठीक है। इस टाइप से जे क्वेश्चन हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो कि दे रखा है इस टाइप से, लिखा है integration x square upon one plus x cube d x. अगर हम इस चीज़ को टी सपोज कर लें डेनोमिनेटर में जो टर्म है, तो देखिएगा कैसे करेंगे, let one plus x cube equals to t. अब इसका integration करिए, सॉरी डिफ्रेंसिएशन करते हैं ना, तो वन का तो जीरो हो गया, ठीक है, और एक्स क्यूब का क्या हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर और साथ में d x equals to d t. यहाँ पे देखिएगा x square into d x है, x square into d x है, तो इसके प्लेस पे x square into d x, इसे लिख सकते हैं one by three d t, one by three d t, ठीक है। अब देखिएगा integration को करते हैं तो इक्वल्स टू हम करेंगे x square into d x की जगह पे one by three d t, तो वन बाई थ्री मैंने बाहर ले लिया और यहाँ पे डी टी और upon one plus x cube, इसको क्या सपोज किया टी, ठीक है, तो हमारे पास आया वन बाई थ्री, ठीक है, वन बाई थ्री और one upon t d t. अब वन अपान टी किसका integration होता है लॉग एक्स का, ठीक है, तो वन अपान थ्री क्या बन जाएगा लॉग टी और प्लस एक कांस्टेंट ऑफ integration सी, ठीक है, तो one by three log, clear, और टी की वैल्यू जो पुट मानी थी उसको यहाँ पे वापस पुट कर देंगे, तो टी की वैल्यू क्या है वन प्लस एक्स क्यूब और प्लस सी, जो इसका आंसर बन जाएगा। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, ये सब शॉर्ट आंसर वन मार्क या टू मार्क में पूछे जाते हैं, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। इसके लिए आप लोगों को पता होना चाहिए zero to one definite integration का क्वेश्चन है। लिखा है वन प्लस एक्स स्क्वायर और d x. One plus x square एक डायरेक्ट फार्मूला होता है जो कि होता है टेन इनवर्स का, जो भाई लर्न करना होगा। जो किसका होता है टेन इनवर्स एक्स और लिमिट क्या है जीरो टू वन है। ये एम सी क्यू का क्वेश्चन मैंने पिक किया है। अब upper limit minus lower limit, तो tan inverse one minus tan inverse zero हो जाएगा और टेन इनवर्स वन की जो वैल्यू होती है पाई बाई फोर होती है, ठीक है। और टेन इनवर्स जीरो जीरो होता है, यानी कि इसका जो आंसर आएगा पाई बाई फोर आएगा। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था। इसमें integration, वो कांस्टेंट ऑफ integration क्यों नहीं ऐड किया गया, इस चीज़ पे मैंने डिस्कस करी है जब जिस दिन मैंने डिफिनिट integration को शुरू किया था। तो पूरी कंप्लीट प्लेलिस्ट बनी है, उसको देखिएगा, मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, सारे लेक्चर्स देखिएगा, अच्छी अच्छी चीज़ें मैंने बता रखी हैं, सब कुछ क्लियर हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। लिखा है sec square x upon three plus tan x और डी एक्स है। देखो इसे ऐसे भी लिख सकते हैं, one upon three plus tan x, three plus tan x, और इसे मैंने सेक स्क्वायर एक्स को यहाँ पे कर लिया और साथ में क्या डी एक्स है, ठीक है। अगर हम थ्री प्लस टेन एक्स को टी सब्सटीट्यूट करें तो लिखेंगे let three plus tan x equals to t, ठीक है। अब इसका डिफ्रेंसिएशन करिएगा, थ्री का क्या हो गया जीरो और टेन एक्स का सेक स्क्वायर एक्स होता है और साथ में d x equals to d t. अब देखिएगा सेक स्क्वायर एक्स और डी एक्स के प्लेस पे क्या रखेंगे हम, डी टी पुट कर देंगे, ठीक है। तो देखो इंटीग्रेंड किस में कन्वर्ट हो जाएगा, integration, और इसको क्या सपोज किया टी, तो हो जाएगा वन अपॉन टी और यहाँ पे क्या बन जाएगा डी टी, ठीक है। अब इसका integration करिएगा one upon t log t हो गया, क्लियर, लाग टी, और ये कांस्टेंट ऑफ integration सी, और टी क्या सपोज किया थ्री प्लस टेन एक्स वापस से पुट कर देंगे तो क्या बन जाएगा log three plus tan x, ठीक है, और प्लस सी, जो इसका आंसर हो जाएगा। सारे अच्छे क्वेश्चन हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, इसे समझिएगा, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, अब कई बार एमसीक्यू में पूछा गया है, ये एमसीक्यू और लगभग हर एग्जाम में पूछा जाता है। इसके लिए एक प्रॉपर्टी लर्न होनी चाहिए, माइनस ए टू ए अगर किसी भी इंटीग्रेंड की लिमिट है, जो मैंने प्रॉपर्टी अच्छे से बताई थी। अगर फंक्शन ऑड है, अगर फंक्शन ऑड है तो उसकी डायरेक्ट वैल्यू जीरो हो जाएगी। अगर फंक्शन इवन बने तो उसे क्या लिख सकते हैं, टू टाइम्स जीरो टू ए हो जाएगा और एफ एक्स डी एक्स ऐसा लिख सकते हैं। अब समझिएगा ऑड फंक्शन और इवन फंक्शन क्या होगा, मैं पहले भी समझा चुका हूँ, बट यहाँ पे क्वेश्चन आया तो मैं बता दे रहा हूँ। ऑड फंक्शन होता है अगर फंक्शन को, फंक्शन में एक्स को माइनस एक्स से रिप्लेस करें तो आ जाए minus f x, means minus common मिल जाए, ऐसा फंक्शन ऑड फंक्शन मिल कहलाता है, ठीक है। देखिएगा उसमें माइनस कॉमन मिलना चाहिए। अगर कहीं भी फंक्शन में माइनस रखें, ठीक है, तो उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़े, ओनली हमें वही फंक्शन मिल जाए जो था, तो ऐसे फंक्शन को इवन फंक्शन बोला जाता है। क्लियर, इवन फंक्शन। अब देखिएगा इस फंक्शन को चेक करते हैं, पहले लिमिट देखिएगा माइनस ए टू ए है। अब देखिएगा ये फंक्शन इवन है या ऑड है। मैंने इवन और ऑड जिस दिन फंक्शन पता पढ़ाया था उस दिन साइन एक्स को मैंने लिखा दिया था जो एक ऑड फंक्शन होता है। क्लियर, मीन्स यहाँ पे हमें निगेटिव मिलना ही मिलना है। अब बट यहाँ पे देखिएगा पावर फोर है, कितनी है पावर फोर। अगर किसी भी निगेटिव नंबर की पावर फोर कैसा होता है, इवन, निगेटिव नंबर का पावर इवन है तो हमेशा पॉजिटिव नंबर आएगा, ठीक है। तो हमें फाइनली यहाँ से कैसा नंबर मिलेगा, एक पॉजिटिव नंबर मिलेगा। क्लियर। अब बात करें एक्स क्यूब की, एक्स क्यूब, एक्स अगर एक्स क्यूब है, यहाँ पे माइनस एक्स का भी क्यूब किया जाए, ठीक है, माइनस एक्स का क्यूब किया जाए तब भी हमें माइनस एक्स क्यूब ही मिलेगा, मतलब यहाँ से हमें माइनस मिलना ही मिलना है, ठीक है। तो निगेटिव और पॉजिटिव, निगेटिव पॉजिटिव ओवरऑल क्या बनता है, निगेटिव, यानी कि पूरे फंक्शन में हमें निगेटिव मिल जाएगा, ठीक है, पूरे फंक्शन में निगेटिव मिलेगा। तो ये कैसा फंक्शन, टोटल कंप्लीट फंक्शन कैसा है, एक ऑड फंक्शन है, और ऑड फंक्शन का integration जीरो होता है, तो इसका आंसर क्या बन जाएगा, जीरो बन जाएगा। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, सिर्फ एक प्रॉपर्टी का यूज करना है जो कि जे प्रॉपर्टी है, ठीक है। इसके बाद जो लास्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे भी बात कर लें, काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है भाई, सेम क्वेश्चन रिपीट कर रहा हूँ। देखो minus a to a limit है, और साइन एक्स, साइन एक्स कैसा फंक्शन होता है, ऑड फंक्शन होता है, ठीक है। और इसकी पावर भी ऑड की अगर पावर ऑड है, कोई भी ऑड नंबर है उसकी पावर ऑड है तो हमेशा ऑड ही मिलेगा। क्लियर, मीन्स निगेटिव की पावर, कोई भी निगेटिव नंबर की पावर ऑड आती है, ठीक है, तो कैसा फंक्शन मिलेगा, हमेशा ऑड फंक्शन ही, मीन्स हमें माइनस मिल जाएगा ना, तो ये टोटली कैसा फंक्शन बन गया, ऑड फंक्शन ही बन गया, पावर से भी कुछ फ़र्क नहीं पड़ा, तो इसका आंसर भी जीरो हो जाएगा, ठीक है।
तो आई थिंक सारे क्वेश्चन क्लियर हुए होंगे। और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करिएगा और अपने सभी फ्रेंड्स को शेयर करिएगा। ऐसे ही इंटरेस्टिंग मैं क्वेश्चंस भी साथ साथ में बताता रहता हूँ और कंप्लीट revision. अब कुछ ही दिनों में मैं डिफरेंशियल इक्वेशन का revision जो है कंप्लीट कराऊंगा, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा और सभी फ्रेंड्स को शेयर करिएगा। तो ठीक है, थैंक यू एवरीवन।